स्वागत है आप सभी का Bharat Is My Home के पार्ट टू में। थोड़ा विलंब हुआ उसके लिए सॉरी, लेकिन अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। हम लोग देख चुके थे अपने पिछले वीडियो में, पिछले वीडियो के लास्ट तक में हम लोगों ने देखा था कि डॉक्टर जाकिर हुसैन जो भारत के तीसरे राष्ट्रपति बने थे और भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे, उन्होंने यह भाषण दिया है अपने राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण समारोह के बाद। और इसमें उन्होंने जो लास्ट पैराग्राफ जहाँ पर हम लोग पढ़ना बंद किए थे पिछले वीडियो में, इसमें उन्होंने बात की थी पैराग्राफ तीन में कि हम लोग जो मैं हूँ इसको देख लेते हैं। I can only assure you that I enter this office in a spirit of prayerful humility and total dedication. मैं इस ऑफिस में, इस ऑफिस में जिसे कि उन्होंने डॉक्टर राधा कृष्णन के द्वारा हाईली एनरिच्ड बताया है, जिससे कि बिजनेस ऑफ एजुकेशन के मामले में, अनुभव के मामले में डॉक्टर राधा कृष्णन ने उस ऑफिस को एनरिच किया, उसके बारे में बात करते हुए अब ये अपनी बात कर रहे हैं और भारत के पास्ट की भी बात करते हुए ये बोलते हैं कि <clears throat> यह, यह बोलते हैं, आप यहाँ देखिए कि इस जगह पर इन्होंने कहा है कि I pledge myself first time in history given, it is the young state of an ancient people who through the long millennia and through cooperation of diverse ethnic elements have striven to realize timeless absolute values in their own peculiar way. I pledge myself to the service of those values. यानी जिस वैल्यू के साथ, जिस एंशिएंट वैल्यूज के साथ और जो हमारा ग्लोरियस पास्ट रहा है, उस पास्ट को लेकर ये आगे बढ़ने की शपथ खाते हैं और यह बोलते हैं कि वही पास्ट है जो हमारे पीछे खड़ा है, वही हमारा प्रेजेंट भी बनाएगा और हमारा फ्यूचर भी बनाएगा। और यह पास्ट हमारे प्रेजेंट को लगातार बदल रहा है। हमने अपने भूत से सीखकर वर्तमान को सुधारने का प्रयास किया है। तो आइए अब देखते हैं ये किस सुधार की बात करते हैं और इन्होंने हमें क्या-क्या सलाह दी है। देखिए यहाँ पर ये कहते हैं पैराग्राफ फोर में कि the process of its constant renewal, किसका कांस्टेंट रीन्यूअल? आपको सारा हार्ड वर्ड मिल चुका है। कांस्टेंट रीन्यूअल किसका? ये जो हमारा पास्ट को हम रीन्यू करते जा रहे हैं, हमारा जो पास्ट है, ग्लोरियस पास्ट है, हम जिसको न्यू करते जा रहे हैं, उस प्रोसेस में, वो जो प्रोसेस है उसको न्यू करने का, is Indeed, Indeed मतलब वास्तव में, वास्तव में the process of growth of national culture and national character. ये जो हम अपने पास्ट को लगातार बदल रहे हैं, यह वास्तव में हमारे देश का विकास है और हमारे देश की सांस्कृतिक सभ्यता का विकास है, हमारे राष्ट्रीय कैरेक्टर का, राष्ट्रीय चरित्र का विकास है। यानी यदि हम अपने पास्ट के कुछ चीज़ों को भूलकर आगे बढ़ रहे हैं तो यह हमारे लिए फायदेमंद है। यदि हम अपने पास्ट में कुछ अमेंड करते हुए आगे बढ़ रहे हैं तो अमेंड हम इसलिए किए, हमने संशोधन इसलिए किया है क्योंकि हमने देखा है पास्ट में उससे होने वाले नुकसान को। इसलिए मेरे देशवासियों, आप मुझे गलत मत समझिएगा कि यदि मैं किसी भी प्रकार का परिवर्तन या कभी-कभी हार्श डिसीजन भी लेता हूं तो मैं अपने पास्ट से प्रभावित होकर ही लूंगा। और यह हमारे राष्ट्रीय चेतना को, हमारी राष्ट्रीय सभ्यता को, हमारी राष्ट्रीय संस्कृति को विकास के पथ पर आगे लेकर चलेगी। It is the business of education <clears throat> as I see it to minister this constant renewal, and I may be forgiven the presumption that my choice to this high office has mainly, if not entirely, देखिए पूरा एक में आ जाएगा, entirely been made on account of my long association with the education of my people. It is the business of education, और यही एजुकेशन का बिजनेस है। एजुकेशन को यहाँ शिक्षा भी आप मान सकते हैं, आप यहाँ ज्ञान भी मान सकते हैं। यह ज्ञान अनुभव का यही बिजनेस है। एज I see it, जहां तक मैं देख सकता हूं या देखता हूं, to minister this constant renewal, ये जो कांस्टेंट रिन्यूअल हो रहा है इसको मिनिस्टर करना यानी इसकी, इसका नेतृत्व करना, इसको आगे लेकर चलना, जहां तक मैं देख सकता हूं इसको आगे लेकर चलना ही बिजनेस ऑफ एजुकेशन है। क्योंकि and I may be forgiven, और मुझे क्षमा किया जा सकता है, the presumption that my choice to this high office has mainly if not entirely been made on account of my long association with the education of my people. और आज जो मैं इस ऑफिस में चुनकर आया हूं, यह जो ऑफिस में मैं चुनकर आया हूं, यह मुख्य रूप से, अगर पूरे रूप से नहीं तो मुख्य रूप से मुझे इसलिए चुना गया है कि मैं इसी बिजनेस ऑफ एजुकेशन से अपने लोगों से कई सालों से जुड़ा हुआ हूँ। आप जान ही रहे हैं कि डॉक्टर जाकिर हुसैन बिहार के गवर्नर रह चुके हैं, तो लोगों के दिक्कतों को वो समझते हुए इतने अनुभवी बन चुके थे कि राष्ट्रपति पद के लिए जब उन्हें नामित किया गया तो किसी ने किसी प्रकार का विरोध भी ना किया और वो चुने गए, क्योंकि वह मानते हैं, यहाँ मानते हैं कि मेरा जो लॉन्ग एक्सपीरियंस था एजुकेशन का, उस एजुकेशन को अगर यह प्रिजम्पशन है, मान्यता है कि मेनली नहीं, मेनली इंटायरली नहीं, यानी पूरे रूप से, खाली इसलिए नहीं कि मुझे एजुकेशन या मुझे अपने लोगों का बहुत अधिक ज्ञान था, अगर पूरे रूप से इसी को श्रेय न दिया जाए तो मुख्य रूप से इस गुण को श्रेय दिया जाना चाहिए कि मैं अपने लोगों से जुड़ा हुआ था, मैंने लोगों के कई सारी परेशानियों को एज अ गवर्नर देखा था। और इंडियन पॉलिटी जब आप पढ़ने जाइएगा तो आपको समझ में आएगा कि केंद्र में जो राष्ट्रपति होता है, राज्य में वही राज्यपाल होता है। तो एक छोटे से हिस्से का मैं मुखिया था, वहाँ से मुझे देश का मुखिया बनाया गया, तो इसमें कहीं ना कहीं मेरे कुछ अनुभवों को जो मैंने लोगों से जुड़कर प्राप्त की, उसका हाथ है। I maintain that education is a prime instrument of national purpose. मैंने इस बात को मेंटेन किया, यानी हमेशा मैंने इसको बनाकर रखा कि एजुकेशन, शिक्षा ही prime instrument of national purpose है। राष्ट्र का मुख्य पर्पस, मुख्य हथियार शिक्षा ही है। एक शिक्षित समाज ही एक अच्छे राष्ट्र को बना सकता है। तो instrument of national purpose and that quality of education is inescapably involved in the quality of the nation. और शिक्षा की गुणवत्ता ही इनएस्केपेबली, यानी शिक्षा की गुणवत्ता एक ऐसा गुण है जिसे छोड़ा नहीं जा सकता। शिक्षा की गुणवत्ता ही inescapably involve in the quality of the nation. शिक्षा की गुणवत्ता राष्ट्र की गुणवत्ता का निर्माण करती है, राष्ट्र के गुणों को बनाती है। एक शिक्षित समाज, क्यों आज लोग केरल जाना पसंद करते हैं, बिहार आना पसंद नहीं करते? क्योंकि वहाँ का जो लिटरेसी रेट है, आप भी जानते हैं, वो हमसे कई गुना हाई है। इसलिए वहाँ एक अच्छा समाज का निर्माण होता है। बिहार में लोग आज भी उतरने से भले ही कितना अच्छा समाज हो गया हो, हम भले ही बहुत सभ्य और सुसंस्कृत हो गए हों, लेकिन फिर भी आज लोगों के मन में आज भी भय है कि यदि रात के 12 बजे किसी रेलवे स्टेशन पर और ख़ासकर सुल्तानगंज जैसे छोटे रेलवे स्टेशन पर मैं उतरूंगा तो हो सकता है कि मेरा सामान मुझसे छीन लिया जाए।
क्यों? क्योंकि शिक्षा की स्थिति आप देख ही रहे हैं, अब तो आप शिक्षित हो ही चुके हैं तो खुद समझ सकते हैं। आइए, तो डॉक्टर जाकिर हुसैन की जो बात है कि बिजनेस ऑफ एजुकेशन ही है जो हमारे राष्ट्र को निर्मित करता है, हमारी राष्ट्रीय संस्कृति को बनाता है। आई देयरफॉर, यहां देखिए फिर आया ये वाला लाइन जो हम आपको एप्लीकेशन में भी सिखाते हैं, I comma therefore request you to grant me leave for 5 days, याद होगा तो वही चीज है। I therefore pledge myself to the loyalty of our past culture, मैं इसलिए शपथ लेता हूं कि मैं वफादार रहूंगा अपने पास्ट कल्चर से, या जो पीछे की, देखिए डॉक्टर जाकिर हुसैन ये बात मान रहे हैं कि हम कुछ नया नहीं ला रहे हैं, हम पुराने चीज़ों को ही संशोधित कर रहे हैं। इसलिए वह यहाँ बोलते हैं I therefore pledge myself to the loyalty of our past culture. My dear students, आपने देखा मुझे I have a dream पढ़ाते हुए, जहां मैंने आपको चिल्ला चिल्ला कर पढ़ाया था, जहां मैं पूरे जोश से भरा हुआ था, क्योंकि वह भाषण जोश से भरा हुआ था। यहाँ यह भाषण, वहाँ एक सदस्य भाषण दे रहा था, यहाँ परिवार का मुखिया भाषण दे रहा है। और परिवार का मुखिया जब भाषण दे रहा होता है तो वह बहुत सहज तरीके से अपनी बातें समझाने का प्रयास करता है। यही कारण है कि इस वीडियो में आप मुझे थोड़ा धीरे-धीरे बोलते, समझाते समझाते बोलते देख रहे हैं। कहीं से मेरे अंदर कमी होगी, नो डाउट, लेकिन हम बहुत प्रयास किए इस कमी को दूर करने का, और कोशिश है कि जिस प्रकार डॉक्टर जाकिर हुसैन ने तब के भारत को समझाया था, अपनी सोच खुद समझिए, वह भारत देश के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे, तो कई प्रकार का प्रेशर उन पर रहा होगा। वह समझा रहे हैं तो जरूर कोई ना कोई बात होगी, इसीलिए हम भी आपको थोड़ा आहिस्ते आहिस्ते ही पढ़ा रहे हैं। I therefore pledge myself to the loyalty of our past culture, इसलिए मेरा जो भूत का या पिछला जो कल्चर है, पिछली जो सभ्यता, पिछली जो संस्कृति है, मैं उस संस्कृति के प्रति वफादार रहूंगा। From wheresoever it may have come, चाहे वह कहीं से भी आई हो।
चाहे वह कल्चर कहीं से भी आया हो, and by whomsoever it may have been contributed, या चाहे किसी के भी द्वारा, यानी यह जो संस्कृति चाहे वह किसी के द्वारा लाई गई हो। अगर आप राम की संस्कृति को मानते हैं तो हम राम की संस्कृति के प्रति वफादार रहेंगे। अगर आप इस्लाम की संस्कृति मानते हैं तो हम इस्लाम की संस्कृति के प्रति वफादार रहेंगे। यह वह पोस्ट है जहां पहुंच, पहुंचने के बाद न धर्म, न जाति, न रंग, किसी भी रूप में भेदभाव नहीं किया जाता। यही कारण है कि यहाँ पर वह बोल रहे हैं कि मेरे, मैं इसलिए कसम खाता हूँ, चूंकि पास्ट कल्चर ही रिन्यू हो रहा है, इसलिए मैं कसम खाता हूँ my dear family members कि मैं इस कल्चर के प्रति वफादार रहूंगा, चाहे यह कल्चर जहां से भी आया हो या यह कल्चर जिसने भी लाया हो, मैं उस कल्चर के प्रति वफादार रहूंगा, क्योंकि भारत का इतिहास इससे जुड़ा हुआ है। I pledge myself to the service of the totality of my country's culture. मैं शपथ लेता हूं, मैं अपने आप को गिरवी रखता हूं। प्लेज का मतलब मैंने आपको बताया है, दो होता है, एक शपथ लेना, एक गिरवी रखना। I pledge myself to the service of the totality of my country's culture. मैं अपने आप को गिरवी रखता हूं उस सेवा के लिए जिसमें पूरे मेरे देश के कल्चर की टोटलिटी यानी एकता सम्मिलित हो। I pledge myself my loyalty to my country irrespective of religion और लैंग्वेज। मैं शपथ, मैं अपने आप को गिरवी रखता हूं या मैं शपथ खाता हूं, आप ऐसे भी समझिए, मैं शपथ खाता हूं कि मैं अपने देश के प्रति वफादार रहूंगा। मैं अपनी वफादारी को गिरवी रखता हूं अपने देश के लिए, इररेस्पेक्टिव ऑफ, इररेस्पेक्टिव ऑफ मतलब जहां मेरे अंदर किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं है, चाहे वह धर्म के आधार पर हो चाहे भाषा के आधार पर। यानी मेरी वफादारी धर्म और भाषा को देखकर नहीं होगी। I pledge myself to work for its strength and progress. मैं खुद शपथ लेता हूं कि मैं हमेशा इसके स्ट्रेंथ और इसके प्रोग्रेस के लिए काम करूंगा, इसकी मजबूती और इसके विकास के लिए काम करूंगा। And for the welfare of its people, और इसके लोगों के, किसके लोगों के, तो देश के लोगों की अच्छाई के लिए काम करूंगा। विदाउट डिस्टिंक्शंस, बिना भेदभाव के, ऑफ कास्ट, कलर और क्रीड, यानी बिना जाति, रंग, समुदाय के भेदभाव के मैं इस देश के प्रगति के लिए हमेशा काम करूंगा। The whole of Bharat is my home, यह पूरा भारत मेरा घर है। And its people are my family, और इसके लोग मेरा परिवार हैं, इसके लोग मेरे परिवार हैं। The people have chosen to make me the head of this family for a certain time. इन लोगों ने मुझे इस परिवार का मुखिया चुना है, कुछ समय के लिए ही इस परिवार का मुखिया चुना है। It shall be my earnest endeavour to seek to make this home strong and beautiful. यह मेरी हार्दिक इच्छा होगी कि मैं इस घर को मजबूत और खूबसूरत बनाऊं। A worthy home for a great people. एक ऐसा घर बनाऊं, एक ऐसा घर बनाऊं जहां महान व्यक्तियां रह सकें, engaged in the fascinating task of building up a just and prosperous and graceful life. मैं इस घर को, यानी यहाँ के जो लोगों ने मुझे परिवार का मुखिया बनाया है, मैं इस घर को एक ऐसा घर बनाऊं जहाँ के लोग अपनी प्रगति, अपने विकास के बारे में सोच सकें, किसी और चीज़ पर किसी भी प्रकार का उनका दबाव नहीं रहे, वह सिर्फ और सिर्फ अपनी तरक्की कर सकें। मैं ऐसा घर बनाने का सोच रहा हूँ और इस घर को बनाने में आप मेरी मदद करेंगे। और वह मदद यहाँ इन्होंने मांगा है। देखिए, इन्होंने बोला है कि the family is big and is constantly growing at a rather inconveniently fast pace. The family is big, यह परिवार बड़ा है, एंड is constantly growing, और लगातार बढ़ रहा है, at a rather inconveniently fast pace, यानी कि तुलनात्मक रूप से बहुत तेजी से ही यह परिवार बढ़ भी रहा है। यह परिवार बढ़ा है और बढ़ भी रहा है। We shall each one of us have to participate unsparingly in building its new life. हम लोगों को, हर एक लोगों को, ईच वन ऑफ अस, हम में से हर एक लोग को हैव टू पार्टिसिपेट, हिस्सा लेना होगा, अनस्पेरिंगली, बिना छोड़े, मतलब बिना कन्नी कटाए, in building its new life. हम में से हर एक को इस नई जिंदगी को बनाने के लिए अपना अपना हिस्सा लेना पड़ेगा।
Each in his own way, अपने अपने तरीके से ही। कोई तरीका नहीं इसका फिक्स है, कोई करिकुलम नहीं बना हुआ है कि किसी देश को विकास की ओर ले जाने के लिए फलाना किताब पढ़ के चिलाना परीक्षा दे देने से देश विकसित हो जाएगा, यह कहीं नहीं लिखा हुआ है। सबको अपने अपने तरीके से विकसित बनाने में मदद करनी है। For sheer size the task ahead of us are so demanding that no one can afford to sit back and just watch or let frustration become endemic in our country. For sheer size, और इस टास्क में for sheer size the task ahead of us, और यह जो धुंधला सा ही टास्क जो हमारे सामने है, अब तो टास्क हमारे सामने है, कल तक हम गुलाम थे तो हमारे सामने टास्क नहीं था, आज धुंधला ही टास्क है कि हमें देश को विकसित बनाना है। हम नहीं जान रहे हैं कि कैसे बनेगा, लेकिन यह जो टास्क हमारे सामने है आर सो डिमांडिंग, यह इतना डिमांडिंग है। जिस प्रकार अगर आपने अभी से सपना पाल लिया कि मुझे यूपीएससी क्रैक करना है, तो वह टास्क इतना डिमांडिंग है, इतना डिमांडिंग है कि फिर आप अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। अगर आपको उस सपने को हासिल करना है तो आपको स्टेटस लगाना छोड़ना होगा अभी से, तब जाकर आप यह बोला जा सकता है कि आप भाई साहब यूपीएससी में आईएएस बने। यूपीएससी तो 900 नौकरियां देती है एक बार में सिविल सेवा में, लेकिन यूपीएससी की 900 नौकरियों में सिर्फ और सिर्फ 70 से 72 लोग जनरल कैटेगरी से आईएएस बनते हैं। और आईएएस बनना ही लोगों का सपना होता है। बाकी तो आप अलग-अलग क्षेत्र में अच्छे पदाधिकारी के रूप में निर्वाचित हो जाते, चुने जाते, निर्वाचित नहीं बल्कि चुने जाते हैं, आपका सिलेक्शन होता है। लेकिन my dear students, यह वही टास्क है जो डिमांड कर रहा है। We can not afford to sit back, हम अफोर्ड नहीं कर सकते कि आराम से बैठे रहें एंड जस्ट वॉच और देखते रहें कि देश कैसे प्रगति कर रहा है, और let frustration become endemic in our country. और यह जो तनाव है, ये जो आज आप तनाव देख रहे हैं, नौकरी नहीं है, नौकरी नहीं है, फलाना जगह घोटाला हो गया, चिलाना जगह घोटाला हो गया, यह क्यों? घोटाला करने वाली सरकार नहीं होती, सरकार के लोग होते हैं। यही तो इन राष्ट्रपति महोदय का कहना है कि हमें अपना काम करना है ताकि देश विकास की ओर जाए। किसी ने उस पद पर पहुंचकर उस पद की गरिमा को ठेस पहुंचा दिया तो बदनाम हो गया पूरा देश, पूरा राज्य।
तो हर एक व्यक्ति से वह अपील कर रहे हैं। The situation demands of us work, work and more work. यह जो सिचुएशन है यह डिमांड कर रही है, हमसे मांग रही है कि काम करो, काम करो और केवल काम करो। साइलेंट एंड सिंसियर वर्क, चुपचाप मेहनत चुपचाप करो लेकिन लगातार करो। Solid and steady reconstruction of the whole material and cultural life of our people. एक दृढ़ लगातार इस जो हमारे लोगों का कल्चर है यह लगातार बिल्डअप हो बने, इसके लिए हमें लगातार काम करना होगा। यह परिवार का मुखिया अपने परिवार के लोगों को समझा भी रहा है और आग्रह भी कर रहा है कि हमारे देश को अगर विकास के पथ पर आगे बढ़ना है तो हम में से हर एक को काम करना होगा, हर एक व्यक्ति को काम करना होगा। हम अकेला आदमी काम अच्छा नहीं कर सकते। मान लीजिए हम लगातार वीडियो बनाकर जो ही बच्चे लगातार हमसे पढ़ रहे हैं या हमारे पिताजी से पढ़ रहे हैं, लगातार हम आपको वीडियो बनाकर प्रोवाइड कर रहे हैं इस लॉकडाउन में, लेकिन आप पढ़िएगा ही नहीं तो हम अकेले तो सक्सीड नहीं होंगे। आप पढ़िएगा, आपको नंबर आएगा तो आपके नंबर से हमारा नाम बढ़ेगा। इसलिए यहाँ पर भी डॉक्टर जाकिर हुसैन यही कहते हैं कि हम में से हर एक को अपना अपना काम करना होगा। साइलेंट काम करें, सिंसियर काम करें। परेशानियां सबके जीवन में आती हैं, चाहे वह देश का जीवन हो चाहे मनुष्य का जीवन हो, तो उस परेशानियों को झेलते हुए हम आगे बढ़ें। आइए आगे चलते हैं, आगे ये क्या बोलते हैं देखते हैं। अब देखिए ये जो काम अभी तक लोगों ने पूछा परिवार के मुखिया से कि मुखिया जी काम क्या बोलते हैं आप। This work as I see it has two aspects. यह काम जहां तक मैं देख सकता हूं इसके दो पहलू हैं। Work on one's self and work for the society around. काम एक व्यक्ति अपने विकास के लिए करे या काम एक व्यक्ति समाज के विकास के लिए करे। मैं इस काम को दो पहलुओं में देख सकता हूं, एक अपने विकास के लिए, अपने प्रगति के लिए किया गया काम, एक समाज के प्रगति के लिए किया गया काम। They are mutually fruitful aspects of work. और ये दोनों ही वर्क एक दूसरे से सह सहभागिता का संबंध रखकर जुड़े हुए हैं। Mutually fruitful aspects of work, दोनों से फ्रूट्स मिलेंगे, दोनों से अच्छे नतीजे मिलेंगे। कोई आदमी यदि अपनी विकास के लिए काम करता है और वह काम गलत होता है, मान लीजिए गलत होता है, तो पूरा समाज उससे सीखता है कि वह काम गलत है, तो वह समाज को एक दिशा देता है कि इस दिशा में नहीं जाना है, आपने कोई और जगह जाना है। गलती करके भी लोग कुछ ना कुछ सिखा जाते हैं। The work on one's self is to follow the urge towards moral development as a free person. जब कोई व्यक्ति, अब ये बता रहे हैं, अब ये गलती की तरफ नहीं ले जा रहे हैं, गलत रास्ता ही नहीं दिखा रहे हैं, अब ये बता रहे हैं कि कोई व्यक्ति जब अपने लिए काम करता है तो वह अपना मॉरल डेवलपमेंट करता है, अपना नैतिक विकास करता है एज अ फ्री पर्सन, एक स्वतंत्र व्यक्ति के रूप में अपना नैतिक विकास करता है। आप विश्वास कीजिए, एक स्वतंत्र व्यक्ति के रूप में जब हम पढ़ा रहे होते हैं और फुल फ्लेजेड पढ़ाते हैं, पिछले दो दिन से मूड नहीं बन रहा था, नहीं वीडियो बनाए, तकनीक में भी खराबी थी, नहीं बनाए, जिस दिन अच्छा मूड रहेगा, हाँ हम हंड्रेड परसेंट जिस दिन देंगे उसी दिन हम वीडियो बनाएंगे। ये अलग बात है कि हो सकता है मेरा हंड्रेड परसेंट जो होता हो वह आपकी नज़र में ट्वेंटी परसेंट हो, लेकिन मैं अपनी नज़र में आराम से सोता हूँ कि भाई साहब मैंने एक स्वतंत्र रूप में अपना नैतिक विकास जो किया, यह विकास मुझे जितना आता था मैंने ईमानदारी से अपने बच्चों को सिखाया। And under self imposed discipline, self imposed discipline, खुद पर लादे गए अनुशासन के अं-, आ, खुद पर लादे गए शासन के अंदर में रहकर, उसके अनुशासन में रहकर हम अपना विकास करते हैं। Which alone can render that development possible. और ऐसे स्थिति में कोई व्यक्ति केवल और केवल अपना विकास करता है। Its end product is a free moral personality. और यह जो काम इसने किया, अपने लिए काम किया, ये अंत में क्या रिजल्ट देता है? यह अंत में एक अच्छे मानव के रूप में रिजल्ट देता है। कोई व्यक्ति, मान लीजिए आप अपने मौसी मौसा से कोई संपर्क नहीं रखते हैं, किसी से कोई संपर्क नहीं रखते, आप अपना विकास, अपना प्रगति देखते हैं और खुद पढ़ते रहते हैं, खुद पढ़े आप, खुद आईएएस बन गए। My dear student, लोग बोलेंगे कि वह खुद पढ़ता था, खुद आईएएस बना, लेकिन एक अच्छा आदमी, एक आईएएस होकर आप पूरे समाज का भला कर सकते हैं। तो अगर आपने अपने आप को भी अच्छा बनाया तो भी तो एंड प्रोडक्ट जो निकला वह पूरे समाज को प्रभावित करता है, पूरे समाज को प्रभावित करता है। यही बात यहाँ यह कह रहे हैं कि its end product is a free moral personality. We can neglect the end product only at our peril. हम इस नेग्लेक्ट, इस एंड प्रोडक्ट को नेग्लेक्ट कर सकते हैं यदि हमारी इच्छा ना, हाँ बल्ले बल्ले हमरा ओकरा से की लेना देना। लेकिन यदि देखिए, अगर आप बनते हैं तो आप प्रभावित करते हैं आसपास के लोगों को कि तुम भी कर सकते हो। और कुछ लोग हैं जो होगा कि दाओ बल्ले बल्ले इसनो ढेरी बने छे, तो उसमें उसका रिस्क है, वह अच्छा नहीं बनेगा। बाकी आप तो अच्छा बन ही गए और आपसे प्रभावित होने वाले भी लोग अच्छे हैं। We can neglect the end product only at our peril. This end product cannot sustain itself without seeking and exercising itself to the to bring about the approximation of the society to which it is privileged to serve. और यह जो एंड प्रोडक्ट है, this end product can not sustain, यह एंड प्रोडक्ट स्थिर नहीं होगा, विकसित नहीं होगा यदि यह एंड प्रोडक्ट समाज को प्रभावित नहीं करे। जिसने आप मान लीजिए आईएएस बनकर समाज से कटकर चले गए, तो आपका जो अपना लोकल समाज है वह आपसे प्रभावित नहीं हुआ, ठीक है। तो आपको अपने लोकल समाज को प्रभावित करना है तो एंड प्रोडक्ट को समाज के साथ जुड़ा रहना पड़ेगा। तो इनका जो काम है कि एक जो अपने लिए काम करता है और एक जो work for the society around. तो अगर कोई व्यक्ति अपने लिए काम करता है तो भी वह सोसाइटी के लिए लाभप्रद होता है। यदि कोई व्यक्ति सोसाइटी के लिए काम कर रहा है तो सोसाइटी के लिए तो वह लाभप्रद है ही। To serve to a better, a juster and a more graceful way of life. यह सोसाइटी को लेकर चलने वाला चीज है, एक अच्छे जीवन का निर्मात्री होगा अगर कोई व्यक्ति अपने विकास के साथ साथ समाज को भी लेकर चलता है। इसलिए मेरा कहना है कि आप काम कीजिए, यदि आप केवल समाज को लेकर चलते हैं तो भी ठीक है, और यदि आप अपने आप को लेकर चलते हैं तो भी my dear family members, please समाज को अपने आप से प्रभावित कीजिए और बताइए। The individual can not grow in full perfection without a corresponding advance of the collective social existence. एक इंडिविजुअल फुल ग्रोथ नहीं कर सकता, यहाँ पर डॉक्टर जाकिर हुसैन कह रहे हैं, कोई भी व्यक्ति अकेले ग्रोथ नहीं कर सकता जब तक कि वह समाज को लेकर ना चले। मतलब मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, समाज के साथ ही इसे रहना चाहिए। Let us resolve to get wholeheartedly engaged in these two aspects of work, individual and social. इसलिए हम लोगों को इंडिविजुअल और सोशल वर्क साथ में करना चाहिए। चलिए हम लोग साथ में विकास की ओर आगे बढ़ें और अपना अपना काम करें, चाहे वह इंडिविजुअल हो चाहे वह सोशल हो।
आगे बोलते हैं, this dual effort will give to the life of our state a special flavour. और यह जब दो, दो काम करेंगे हम लोग, अपने लिए भी और समाज के लिए भी, यह हमारे राज्य को एक स्पेशल फ्लेवर देगा, एक अलग सी पहचान देगा। For the state to us will not be just an organisation of power but a moral organisation, क्योंकि यह देश केवल और केवल पावर के लिए नहीं है, यह देश नीति का देश है, यह देश धर्म का देश है। इस देश को आगे बढ़ाना हमारा धर्म है। It is a part of national temperament and inheritance from the great leader of our liberation movement Mahatma Gandhi that power should be used only for moral purposes. और it is a part of national temperament and inheritance. और यह जो बात मैंने की है यह एक हिस्सा है राष्ट्रीय टेम्परामेंट और इनहेरिटेंस का, जो राष्ट्रीय सोच है इसका एक हिस्सा है, जो कि हमारे स्वतंत्रता के महान नेता महात्मा गांधी ने कहा था कि that power should be used only for moral purposes, कि शक्ति का प्रयोग केवल नैतिक कामों के लिए होना चाहिए। The peace of the strong is what we shall dedicate ourselves to work for. The peace of the strong is what we shall dedicate ourselves to work for. और यह जो शक्ति है, यह जो मजबूती है, यही हमें डेडिकेट करती है कि हम अपना काम अच्छे से करें। I have full faith in my people. मुझे पूरा विश्वास है अपने लोगों में, that they will bring forth, ये लोग उत्पन्न करेंगे, the energy requisite for the satisfactory performance of this dual task. मुझे पूरा विश्वास है कि हमारे लोग उत्पन्न करेंगे उस ऊर्जा को जो कि हमारे लिए सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस देगा और इस डुअल टास्क को जो कि हमारे पास है कि अपने को भी प्रगति करना है, समाज को भी लेकर चलना है, इस टास्क को अच्छे से करेंगे। It shall be my privilege to contribute my share to this enchanting enterprise. और यह मेरा अपना अहोभाग्य होगा जो मैंने इस कंट्रीब्यूट, इस एन्चांटिंग काम में, इस अच्छे काम में जो थोड़ा बहुत सहयोग मेरे भाग्य में लिखा होगा मैं करूँगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें, ये दो ही साल राष्ट्रपति रह सके थे, जिसके बाद इनका निधन हो गया था और ज़्यादा इन्होंने कुछ काम नहीं भी किया था। सपना इनका अच्छा था, लोगों को साथ लेकर आगे बढ़े थे, लोगों से उम्मीद की थी कि केवल हमसे उम्मीद मत कीजिए, आप भी काम कीजिए तो ही हमारा देश प्रगति के राह पर चलेगा। हम विश्वास करते हैं, हम आशा रखते हैं कि आप लोग स्वस्थ होइएगा और आपको यह वीडियो पसंद आएगा। Thank you very much my dear students, thank you, thank you, thank you.
हम लोग फिर अगर लॉकडाउन आगे रहा तो अगले वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।